अगर आपको FamPay में लोकेशन परमिशन नीडेड दिखाता है, लोकेशन परमिशन नीडेड की कुछ आपको नोटिफिकेशन आती है या फिर आपकी स्क्रीन पर दिखाता है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करोगे वो इस वीडियो में आगे आपको बताया जाएगा। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो लोकेशन परमिशन नीडेड लिखा आता है और हमें जो है परमिशन देनी होती है लोकेशन की, तो वो कैसे दी जा सकती है। तो देखिए काफ़ी इजी है, कुछ ज़्यादा आपको करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आपके पास फ़ोन है, ज़्यादातर फ़ोन में इस तरह से नीचे से ऊपर से नीचे की तरफ आप जब स्क्रॉल करते हैं तो इस तरह से आपका मेनू बार खुलता है। वीवो ओप्पो के फ़ोन में नीचे से ऊपर की तरफ आप ले जाएंगे तो इस तरह से आता है। यहाँ पर देखिए लोकेशन लिखा है, तो इसको आप सबसे पहले तो इनेबल कर दीजिएगा, ठीक है। जैसे आप इसे इनेबल कर देते हैं तो आपकी लोकेशन की परमिशन अब इनेबल हो चुकी है। बाकी एप्लीकेशन में आपको अगर कोई परमिशन पूछी जाती है तो आप लोकेशन को अलाउ कर दीजिए। बाय मिस्टेक आपने डिसअलाउ कर दिया है तो उस केस में आप अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लीजिए। यहाँ पर देखिए ऐप मैनेजर या फिर ऐप नोटिफिकेशन होगा तो उसमें चले जाइए। यहाँ पर आपके फ़ोन में सारे एप्लीकेशन शो हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको जो है आपका एप्लीकेशन ढूंढ लेना है FamPay का। फॉर एग्जांपल ये FamPay है, तो इसके अंदर चले जाकर आपको यहाँ से जो है इसकी लोकेशन वाली जो परमिशन है उसे इनेबल करना है इस या फिर उसे अलाउ कर देना है। यहाँ पर देखिए not allowed लिखा है लोकेशन, तो इसके ऊपर क्लिक करके allow only using the application या फिर अलाउ कर दीजिए अगर आपके फ़ोन में अलाउ लिखा आता है। बाकी आपकी जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी।